नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज के 28 जुलाई 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। देखो फ्रंट पेज पे अगर नज़र डालें तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये कि देखो गवर्नमेंट जॉब की डिमांड ज़बरदस्त है। पिछले अगर हम बात करें 2014-15 से 2021-22 तक के टाइम के बीच की, तो लगभग 22 करोड़ लोगों ने अप्लाई किया है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर। बट जॉब्स कितने जनों को मिली? केवल 7.22 लैक्स को। इसका मतलब सिलेक्शन परसेंटेज कितना है? ओनली 0.33%। ठीक है, जबकि गवर्नमेंट के द्वारा ये अनाउंस किया गया है कि कमिंग 18 मंथ्स में हम लगभग लाख से भी ज़्यादा जॉब्स हैं वो क्रिएट करेंगे। ये देखो, ये आपके सामने डेटा, 22.05 करोड़ कैंडिडेट्स ने एप्लीकेशन लगाया, जिसमें 2014-15 से 2021-22 में, पर सिलेक्शन कितनों का हुआ? 7.22 लाख, जो कि 0.33% ही है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का ही डेटा है केवल, ठीक है। जबकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये कहा है कि आने वाले 18 महीनों में हम 10 लाख से के लगभग रिक्रूटमेंट करेंगे। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं अपने आप में मिसलीडिंग लगती है, ठीक है। इसके आगे देखें, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बाद में गवर्नमेंट के द्वारा जॉब को सेटल करने के लिए जो स्कीम चलाई गई है उनके नेम यहाँ पर देख सकते हो। एक तो स्ट्रीट वेंडर्स के लिए आत्मनिर्भर निधि योजना, स्ट्रीट ये प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना, ठीक है, पीएम स्वनिधि, ठीक है। इस स्कीम के अंदर क्या किया गया था? विदाउट कोलेट्रल, बिना किसी चीज़ को गिरवी रखें जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उनको लोन दिया गया था, जिससे कि वो अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रिवाइव कर सके। तो एक तो ये पीएम स्वनिधि स्कीम को रिवाइज कर लेना। दूसरा एक स्कीम और आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना, ये अक्टूबर वन ट्वेंटी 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 को स्टार्ट की गई थी, जिसमें ये था कि जो एम्प्लॉयर्स हैं, जॉब देने वाले लोग हैं, ठीक है, उनको इंसेंटिवाइज करना जिससे कि वो न्यू जॉब क्रिएट कर सके और नए जॉब के चलते जिन लोगों ने अपने रोज़गार खो दिए उनको रोज़गार मिल सके। तो ये दोनों स्कीम्स को आप रिवाइज़ करोगे, ओके। बाकी ये थोड़ा सा डेटा है जो कभी काम में आ जाए एम्प्लॉयमेंट का नाम लेकर के, तो आप बता सकते हो। बाकी कल परसों मैंने आपको बताया था prevention of money laundering act P M L A two thousand two, इस एक्ट के बारे में रिवाइज़ कर लेना, ठीक है। कल परसों पढ़ा था, उसी को रिवाइज़ कर लेना। बाकी इसके आगे चलें अगर तो इंडिया यूएस रिलेशनशिप अच्छी चली रही है अभी फ़िलहाल देखे जाए तो। इसके आगे देखें, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो है वो विजिट पे जाएंगे ताशकंद, that means Uzbekistan की विजिट पे, ठीक है। तो वहाँ पर संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट होने वाली है। तो समिट को अटेंड करने के लिए पहले तो देखो फॉरेन अफेयर मिनिस्टर्स हैं उनकी मीटिंग हो रही है, जिसको अटेंड करने के लिए जयशंकर पहुंच गए, ठीक है, हमारी तरफ से हमारे फॉरेन अफेयर मिनिस्टर। और फिर उसके बाद में लीडर्स की मीटिंग हो गई संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो ग्रुप है उसकी, कहाँ पे? उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद में, ठीक है। तो संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डिटेल में आपको पढ़ना है, यहाँ पर कुछ काम का है नहीं, ठीक है। बस एक चीज़ है वो मैं आपको मैप दिखा दूंगा संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर्स हैं उनका।
नेक्स्ट हम आ गए एक्सप्लेन पेज पे, जिसमें मुद्दा वही चल रहा है जो हम ऑलरेडी कल भी Discuss किया था, आज सुबह एडिटोरियल में भी देख लिया, अभी भी, कि जो एशियाटिक लायंस है उनको कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है और अफ्रीका से जो चीता इसको लाया जा रहा है, ठीक है, मध्य प्रदेश में, तो उसमें क्या क्या रिस्क है, क्या क्या इश्यूज आ सकते हैं। तो उसी पॉइंट को हम थोड़ा एक्सटेंड करते हुए एक दो पॉइंट्स और एक्सट्रैक्ट करेंगे। वो ये देखो कि डील साइन हो चुकी है जिसमें अगस्त 10 को 4 मेल और 4 फीमेल अफ्रीकन Cheetahs को लाया जाएगा। कहाँ से? नामीबिया से। और 12 जो Cheetahs हैं उनको लाया जाएगा साउथ अफ्रीका से। और उनको इंट्रोड्यूस कहाँ पे किया जाएगा? मध्य प्रदेश में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है कूनो नेशनल पार्क, वहाँ पे लाकर। तो ये अपने आप में पॉइंट ये बताया जा रहा है कि ये वो एरिया है जहाँ पर एशियाटिक Cheetahs पहले रोम किया करते थे, बोलो वहाँ पर अब हम अफ्रीका से ला करके चीता जो है वो इंट्रोड्यूस करेंगे। पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से इस चीज़ पे कंसर्न रेज की है कि जिस तरीके का सिनेरियो अगर हम देखें कूनो नेशनल पार्क में, तो बोलो वहाँ पर एशिया अफ्रीकन Cheetahs कितने दिन तक सर्वाइव करेंगे, उस पर क्वेश्चन लगता है। तो एफ सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि आपको जब पहले पूरा प्लान दिया हुआ है कि जो एशियाटिक लायंस है जो कहाँ पर लोकेटेड है अभी, मेजरली गिर फॉरेस्ट एरिया जो कि गुजरात के सौराष्ट्र वाले रीजन में लोकेटेड है, बोलो वहाँ से आप कुछ एशियाटिक लायंस को निकाल करके और फिर बाद में राजस्थान मध्य प्रदेश के जो भी आप कन्फाइंड जो भी एरियाज आइडेंटिफाई करके रख रहे हो वहाँ पे ला करके लाइन्स को आप इंट्रोड्यूस करो, बजाय कि अफ्रीका से चीता लेकर के आओ। क्यों? क्योंकि चीता को क्या चाहिए, बहुत खुला स्पेस चाहिए होता है, ठीक है, क्योंकि हाई स्पीड से ये दौड़ने वाला एक प्रीडेटर है, ठीक है, तो इस केस में इसको खुला घास के मैदान चाहिए। तो वहाँ पर आपका जो एरिया है ज्योग्राफिकली अगर देखा जाए तो वो लोग कम पड़ जाएगा। कुछ सालों के अंदर अंदर ही जो चीता की पॉपुलेशन है वो कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या कूनो नेशनल पार्क के आसपास का एरिया है ना, उसके ऊपर भारी पड़ने लग जाएगा। तो ऐसे में वहाँ पर लाइन्स को इंट्रोड्यूस करना चाहिए बजाय के Cheetahs के। अब देखो आपको करना क्या है, एशियाटिक लाइन और अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता, इनके बारे में एक बार अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है, क्योंकि एशियाटिक Cheetahs तो ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट है, ऑलमोस्ट क्या एक्सटिंक्ट ही है, वो एक भी नहीं है, उसका एक भी प्राणी नहीं जी रहा है उस स्पीशी का, ठीक है। अफ्रीकन चीता इसीलिए हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। और एशियाटिक लाइन्स की बात करें तो वो केवल गिर फॉरेस्ट में लोकेटेड है, तो उसको अच्छे से पढ़ लेना अगर अब अभी तक भी आपने नहीं पढ़ा है तो। अब सवाल यह है कि हम कैसे प्रॉब्लम का सामना कर रहे हैं। सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि हैबिटाट कनेक्टिविटी, भाई सीधी सी बात है, एक ज्योग्राफिकल एरिया ये है, एक ज्योग्राफिकल एरिया ये है, दोनों में आपने Cheetahs को इंट्रोड्यूस कर देना है, कर दिया तो इन दोनों के बीच में रोमिंग प्रॉपर कब हो पाएगी, जब इन दोनों के बीच में कनेक्टिविटी होगी, तो बोलो वो कनेक्टिविटी नहीं आएगी। इसकी वजह से क्या होगा, कुछ दिनों के अंदर ही, बोला 10-15 साल के अंदर अंदर ही ये जो Cheetahs की पॉपुलेशन है वो जिस भी एरिया में आप इंट्रोड्यूस करोगे वहाँ पर एक्सेस में हो जाएगी, तो बोले ये प्रॉब्लम हो जाएगी। फिर दूसरी प्रॉब्लम ये आती है कि जिस तरीके से आप ह्यूमन इंटरवेंशन की बात करते हो, भाई सीधी सी बात है कि एक एरिया को आप इस तरीके से डिमार्केट कर देते हो कि हाँ भाई यहाँ पर तो हम अफ्रीकन Cheetahs को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप उस एरिया की बाउंड्री फिक्स कर दोगे और बाउंड्री फिक्स करने के बाद में यहाँ पर अगर ह्यूमन इंटरवेंशन होता रहे, सीधी सी बात है बाउंड्री फिक्स कर दी तो इसका मतलब वो वाइल्ड लाइफ तो रही नहीं, अब वहाँ पर कन्फाइंड हो गया वो एरिया। अब उस कन्फाइंड एरिया में लोग विजिट के लिए भी जाएंगे, जैसे जू के लिए जाते हैं, जू घूमने के लिए, जानवरों को देखने के लिए, तो बोलो वो चीज़ कहीं ना कहीं उनकी पॉपुलेशन पे प्रेशर क्रिएट करने का कारण कर देगा। तो एक तरीके से आप वाइल्ड लाइफ में वाइल्ड लाइफ मतलब फॉरेस्ट एरिया में वाइल्ड लाइफ को ला करके इंट्रोड्यूस कर रहे हो अफ्रीका से ला करके, और वहाँ पर भी ह्यूमन इंटरवेंशन अगर रहता है तो फिर इसका मतलब आप एक कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, और ये कॉम्प्रोमाइज़ तो फिर एक कॉमन चीज़ हो जाएगी। फिर आने वाले टाइम पर यही किया जाएगा कि पास्ट में जो चीज़ें एक्सटिंक्ट हो गई उसको हम अफ्रीका से ला करके इंट्रोड्यूस कर देंगे और उसकी बाउंड्री फिक्स कर दोगे और वहाँ पर फिर ह्यूमन इंटरवेंशन लगातार चलेगा, तो ये तो प्रॉब्लम हो जाएगी। इसके अलावा देखा जाए तो जिस एरिया में, जिन ग्रासलैंड एरियाज में आप चीता को इंट्रोड्यूस करने की बात कर रहे हो, बोलो वहाँ पर इंडियन वोल्फ है जो कि एंडेंजर्ड है। इसके अलावा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड गोडाउन जिसको बोलते हैं वो नियर टू एक्सटिंक्ट है, कभी भी ख़त्म हो सकता है। तो बोले ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट स्पीसीज है। अब अगर यहाँ पर चीता को इंट्रोड्यूस करोगे तो चीता वोल्फ के साथ भी कम्पीट करेगा और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को हंट भी करेगा। तो ऐसे में तो जिन स्पीसीज़ की प्रोटेक्शन के लिए आपने अलग अलग फ्लैगशिप स्कीम चला रखी हैं या जिनको टारगेट करके आपने काम करना काम कर रखा है कि हाँ जी हमें इनको बचाना है इन स्पीसीज़ को, बोलो उनके लिए ही चीता घातक साबित हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ पर क्या होता है कि जैसे टाइगर के नाम पे टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दिए तो उस एरिया में ह्यूमन इंटरवेंशन को रिड्यूस करने की बात की जाती है। टाइगर एक तरीके की फ्लैगशिप स्कीम स्पीसी होगी। अब फ्लैगशिप स्पीसी होने के चक्कर में उस एरिया में जिसमें टाइगर रिजर्व जिसको आपने डिक्लेयर कर दिया वहाँ पर ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होगा, तो वहाँ पर बचे हुए एनिमल्स हैं वो अपने आप ही प्रोटेक्ट हो जाते हैं। तो एक तो हमें थोड़ा सा ये जानने की ज़रूरत है कि किसी भी वाइल्ड लाइफ, किसी भी फॉरेस्ट एरिया में कंजर्वेशन लाना है तो वहाँ पर सभी जितने भी स्पीसीज हैं उन सबको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में फोकस करने की ज़रूरत है बजाय कि एक किसी स्पीसी के। दूसरी चीज़, अगर आप पुरानी किसी एक्सटिंक्ट स्पीसी को रिप्लेस करने के लिए बाहर से कोई स्पीसी लेकर के आ रहे हो और वो इंडियन स्पीसी, इंडिजिनस स्पीसीज को खतरे में डाल दे, तो वो चीज़ कितनी हद तक सही है। कैसे? एशियाटिक चीता है वो एक्सटिंक्ट हो चुका है, उसको रिप्लेस करने के लिए आप ला रहे हो क्या? अफ्रीकन चीता। अब अफ्रीकन चीता जो आएगा वो यहाँ पर वाइल्ड वोल्फ और इंडियन इंडियन वोल्फ और ग्रेट इंडियन बस्टर्ड इनकी पॉपुलेशन के लिए खतरा साबित हो जाएगा। तो ये जो रिप्लेसमेंट है क्या ये ठीक होगा? बोले नहीं, इसके लिए हमें थोड़ा सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर हमें भी तो ये पता है ना ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है कितना ज़्यादा अंडर क्राइसिस है। वैसे देखा जाए तो जैसलमेर में जो, राजस्थान के जैसलमेर में जो ग्रेट जो डेजर्ट नेशनल पार्क है, ठीक है, ये बेसिकली नाम तो डेजर्ट नेशनल पार्क है, पर ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी तक नेशनल पार्क का टैग नहीं मिला, ये ध्यान रखना है ना। तो ऐसे में आप एक काम और कर लेना चलो कि किसको तो आप नेशनल पार्क बोलते हो, किसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बोलते हो, और ये कौन आइडेंटिफाई करवाता है। ठीक है, अगर शंकर IAS की बुक से करो तो उससे कर लो, जिस भी बुक में आपके पास अवेलेबल हो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और नेशनल पार्क में डिफरेंस, तो वो अच्छे से देख लेना।
तो ऐसे में बोला जै-, जैसलमेर को तो आप एक्सक्लूड कर दोगे, पर बाकी जहाँ जहाँ पर भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड रहते हैं वहाँ पर उनके हैबिटाट को आप कैसे खतरे में डाल सकते हो, ठीक है। इसके अलावा आइसोलेशन में आप इनको रखोगे Cheetahs को, तो वो फिर कहाँ पर वाइल्ड लाइफ का एक बिहेवियर देखने को मिलेगा। फिर इस तरीके से तो आप आइसोलेशन में ही उनको ट्रीट करोगे, आइसोलेशन में ला करके उनको मैनेज करोगे। तो ये कुछ इश्यूज़ हैं, इन इश्यूज़ को ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो बात वही आती है फिर से सुप्रीम कोर्ट की कि छोटे-छोटे लैंड पैचेस में आप Cheetahs को इंट्रोड्यूस करोगे, बोला 10 से 15 साल के अंदर, एक्सपर्ट्स का भी यही कहना है, 10 से 15 साल के अंदर पूरा एरिया एक्सप्लोर हो जाएगा, उनमें प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। जबकि एशियाटिक लाइन को अगर आप इंट्रोड्यूस करोगे तो उनका एरिया इतना ज़्यादा बड़ा नहीं होता, हो और होता भी है तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, वोल्फ, इनको इतना रिस्क नहीं रहेगा जितना चीता से रिस्क रहता है। तो ये थोड़ा सा एक ऑप्शन निकल के आ रहा है, ठीक है। बाकी तो देखो प्रोजेक्ट लाइन, प्रोजेक्ट लाइन जिसके ऊपर देखो 25 साल का प्लान तैयार भी है, उसमें ये जो कूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या कूनो नेशनल पार्क की जिसकी हम बात कर रहे हैं उसको डिमार्केट भी किया हुआ है कि वहाँ पर ला करके एश-, एशियाटिक लाइन्स को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। कहाँ से? सौराष्ट्र गुजरात से। पर वही चीज़ है कि अभी तक इस पर अटेंशन दिया नहीं जा रहा है, अब Cheetahs पे ध्यान दिया जा रहा है इस चीज़ पे। इसके अलावा एक नौरादेही करके एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है मध्य प्रदेश में, वहाँ पर भी इसी तरीके का प्लान तैयार किया जा रहा है Cheetahs को इंट्रोड्यूस करने का। बट अल्टीमेटली प्रॉब्लम वही आ रही है कि वो सेल्फ सफिशिएंट जल्दी ही हो जाएंगे वहाँ पर, ठीक है ना। तो ये कॉन्फ्लिक्ट का भी कारण बन जाता है फिर, ठीक है, मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट का भी, ओके। फिर एक आर्टिकल यह है जिसमें दो स्टडीज़ के बारे में ये बताया जा रहा है कि साइंस मैगजीन में पेपर पब्लिश हुए हैं, इनका, इनका ये कहना है कि कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक जो है वो वुहान से हुआ है। वुहान में भी कहाँ से, एक तो वुहान में जो सी फूड होलसेल मार्केट है, बोलो वहाँ से इसका आउटब्रेक हुआ है, ठीक है। तो ऐसे में ये चीज़ बताई जा रही है, ये देखो एपी सेंटर बोले sea food wholesale market in Wuhan, ये रहा है, यहीं से शुरुआत हुई थी कोविड नाइन्टीन की, फिर उसके बाद में इन्फेक्शन फैलता चला गया, ठीक है। अभी फ़िलहाल तो देखो ये, अ, थ्योरीज पब्लिश हो रही हैं, फाइनल कौन सी होती है वो अभी कुछ कह नहीं सकते हैं, केवल अभी तो रिसर्च पेपर आ रहे हैं, सर्वे हो रहे हैं, फाइनल जो भी होगी वो देखेंगे। बाकी इसमें लगता नहीं है कि कहीं पर कुछ भी फाइनल हो पाएगा क्योंकि पॉलिटिक्स ज़बरदस्त फंसी पड़ी है, ठीक है ना। बाकी फ़िलहाल जो लेटेस्ट अपडेट है वो आपको पता होना चाहिए, वो हमने देख लिया। आगे चलते हैं। इसके अलावा एक और न्यूज़ है कि कॉमनवेल्थ गेम्स में जो कि बर्मिंघम that means UK में अभी ऑर्गेनाइज हो रहे हैं, ठीक है, उसमें इंडिया की तरफ से 215 एथलीट्स हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे 15 डिफरेंट डिसिप्लिन्स में। सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेशन किस स्टेट से है? हरियाणा से, दूसरा पंजाब से, तीसरा तमिलनाडु से, और सबसे कम पार्टिसिपेशन कहाँ से है? त्रिपुरा से, ठीक है। अपने अपने स्टेट का देख लेना भाई, ठीक है, कि आपके स्टेट से कितने लोगों ने पार्टिसिपेशन किया। अगर आप राजस्थान से हो तो राजस्थान से पार्टिसिपेशन जा रहा है चार जनों के, चार जने जा रहे हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा है इंपॉर्टेंट। और कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस इनके बारे में एक बार थोड़ा देख लेना UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से आप।
बाकी इकोनॉमी पेज पे आज कुछ भी खास नहीं है, बस एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वर्ल्ड पेज पे, उसका हम मैप देखेंगे कि फिलीपींस में अर्थक्वेक आने की वजह से 5 जनों की डेथ हो गई, बहुत जने इंजर्ड हो चुके हैं। तो इस केस में हमारे पास में मैप का जो टास्क है वो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर उसके बाद में सेशन एंड हो जाएगा हमारा। यह आपके सामने मैप है जिसमें आप देख सकते हो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उनके names, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, China, Pakistan और इंडिया। ठीक है, तो टोटल 4 4 8 मेंबर्स हैं इसमें। ओके, तो अब की बार जो मीटिंग हो रही है वो कहाँ पर? ताशकंद, जो कि उज्बेकिस्तान की कैपिटल है, वहाँ पर। ठीक है, तो ये थोड़ा सा मैप आप अच्छे से देख लेना। ओके, आगे चलते हैं। ये आपके सामने स्क्रीन पर फिलीपींस का मैप है। ठीक है, फिलीपींस में इधर देख सकते हो साउथ चाइना सी इधर आ गया, फिलीपींस सी इधर आ जाता है, और इधर लूजोन स्ट्रेट है जो कि ताइवान और फिलीपींस को सेपरेट करता है। ठीक है, फिलीपींस की कैपिटल मनीला यहाँ पर लोकेटेड है। इसके अलावा ये केबू है या सेबू जो भी पढ़ो आप। इसके अलावा क्वेजॉन सिटी, मिन, मिंडनाओ, ठीक है, ये नाम आता रहता है मिंडनाओ का बहुत बार, क्योंकि यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट्स होते रहते हैं, सिविल, सिविलियन कॉन्फ्लिक्ट्स। ठीक है, डेवाओ करके एक सिटी है वो आ गया। तो ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट जो भी ये डार्क वर्ड्स है ना, डार्क लेटर्स, उनको अच्छे से देख लेना भाई। ओके, ये है फिलीपींस। और फिर नीचे की तरफ देखो तो ये बोर्नियो आइलैंड आ जाता है। बोर्नियो में मलेशिया ऊपर ये छोटा सा हो जाता है ब्रूनी, ब्रुनई, और नीचे की तरफ ये इंडोनेशिया का पार्ट आ जाता है थोड़ा सा। ठीक है, तो ये फिलीपींस का मैप हो गया। इस मैप में और नज़र डाल सकते हो। ठीक है, लूजोन स्ट्रेट ताइवान और फिलीपींस को सेपरेट कर ही रहा है। पार्सेल आइलैंड्स देख सकते हो, स्पार्टल आइलैंड जो कि डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, चाइना क्लेम करता है साउथ चाइना सी को कि ये हमारा है, हमारी एंशंट लेक है। तो ये चीज़ इंडिया भी बोल सकता है ना कि बे ऑफ बंगाल हमारी एंशंट लेक है, इधर से भी कोई नहीं जा सकता, हमारा हमारा दबदबा चलेगा, और वहाँ पर जो भी आइलैंड्स है वो किसी और दूसरे कंट्री के हो ही नहीं सकते। पर चाइना जो अपनी दादागिरी लगा रहा है पूरी। ठीक है, और ये 9 डैश लाइन है, ये, ये 9 डैश लाइन से क्या शो करता है चाइना कि ये पूरा जो इधर का पूरा अंदर का पोर्शन पानी का, बोलो वो हमारा है सारा। ठीक है ना। थिट्टू आइलैंड स्पार्टले आइलैंड्स का ही पार्ट है, सुबी रीफ भी इनमें आ गया, सुलू सी भी इधर देख सकते हो, फिलीपींस और इधर बोर्नियो को सेपरेट कर रहे हैं। सेलेबी सी इधर आ गया, फिलीपींस से आपने ऑलरेडी देख ही लिया, और बाकी ये मैप के इधर वाले पोर्शन को भी आप अच्छे से देख सकते हो। तो देखो इस डिस्कशन में आज कुछ ज़्यादा खास आया नहीं था, मैप हमने एक दो देख ही लिए हैं। ठीक है, thank you very much.